सोलन पुलिस नशे के काले कारोबारियों पर कड़ी नजर जमाय हुए है। तलाशी के दौरान उसके पास 7 किलो 250 क्राम चर्स परामत हुई। पुलिस ने नेपाली यूवक भीम सिंग के खिलाप मामला दर्श कर लिया है। फिलहाल उससे पुछ ताच की जा रही है कि वह ये चर्स कहां से लाया था और ये कहां वेजी जानी थी। एसचो नवीन शाल्टा उमीद कर रहे हैं कि पकड़े यूवक से कई कुलासे हो सकती हैं और कई बड़ी मचलियां उनकी गिरफ में आ सकती हैं। फिल्चो नवीन शाल्टा ने बताया कि गस्त के दौरान उनकी टीम ने नेपाली मूल की विक्ती से 7 किलो 250 ग्राम चरस परामद की हैं। जिसके खिलाब मामला दर्स कर लिया गया है और आगामी कारवाही अमल में लाए जा रही है। पेट्रोलिंग के दौरान बुरूरी के नजदीक सोलन शिमला रोड पर 7 किलो 250 ग्राम चरस ब्रामद की है। विक्ती नेपाल मूल के है तथा चरस कहां से लाई और कहां ले जानी से बरे में जाच की जारी है। तथा चरस को पकड़ने के लिए हमारा अलगतारे बियान जारी है, गश्त बढ़ाई जारी और नाकबंदी की जारी है। कामले की पूस्ती करते हुए DSP RL वंसल ने बताया कि उनकी टीम ने नाक लगाया था नाके की दोरान विक्ती की तलाशी ले गई तो उसके कबजे से पुलिस ने 646 कराम चरस ब्रामद की है।